नमस्कार सर, मेरा नाम है raksha rajpurohit और स्वागत है आपका मेरे एक और नए ट्यूटोरियल वीडियो में। तो शादियों का सीज़न बस आने ही वाला है और शादियां बिना डांस के कंप्लीट नहीं होती। तो आज के ये बेस्ट स्टेप आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं। जैसा कि आपने देखा है कि आजकल हमारे यहाँ वेडिंग्स में ढोल पे रॉयल डांस जो है वो बहुत किया जाता है, चाहे नई दुल्हन हो या आप नई दुल्हन ना भी हैं और आप ढोल पे डांस करना चाहती हैं, तो ये जो हमारे राजपूताना रॉयल डांस ghoomar dance के जो स्टेप्स हैं, जो आप चाहें तो ढोल पर भी इस्तेमाल कर सकती हैं, चाहें तो लंगा के जो गाने होते हैं उन पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या चाहे तो आप राजस्थानी सॉन्ग में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज के ये स्टेप्स जो हैं वो आपके इन तीनों ही गानों पे सेट हो जाएंगे, तीनों ही म्यूज़िक पे सेट हो जाएंगे और बहुत ही आसानी तरीके से मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप इन्हें भूलेंगे भी नहीं। तो बिना समय गवाए चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। दोस्तों, आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि मैं इसी तरीके के राजस्थानी डांस, ghoomar dance से रिलेटेड ट्यूटोरियल वीडियोस अपने चैनल पर डालती रहती हूं। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, वीडियो के अंत में म्यूजिक के साथ भी मैं आपको सारे स्टेप्स करके दिखाऊंगी, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारा जो रॉयल राजपुताना राजपूती डांस जो होता है, जिसे आप ghoomar dance भी कह सकते हैं, जो ढोल थाली पे भी किया जाता है और म्यूजिक पे भी किया जाता है, उसकी सबसे पहली खासियत ये होती है एलिगेंस। आपकी बॉडी जो है वो बहुत ही लाइट रहनी चाहिए, बहुत ही धीमी, ऐसे नहीं कि कड़क आप टाइट अपनी बॉडी को रख रहे हैं और आप डांस कर रहे हैं। जितना एलिगेंसी से आप डांस करेंगे उतना ही डांस जो है वो खूबसूरत निखर के आएगा। तो आपका बॉडी का पोस्चर जो है वो हल्का सा झुका हुआ हो जाना चाहिए और आपकी बॉडी जो है वो हल्की सी लाइट होनी चाहिए, एकदम लाइट। आपको लग रहा है कि बॉडी एकदम लाइट है। इस डांस में ज़्यादातर मूवमेंट जो है वो आपके हाथों के होते हैं। पैर जो है वो बेसिक एक ही मूवमेंट में घूमते हैं और आपके हाथ जो है उसी के स्टेप सारे होते हैं। तो पहला स्टेप जो है वो हमारा शुरू हो रहा है आठ बीट पे, एक से लेके आठ बीट तक हमारा स्टेप चलेगा। आठवीं बीट पे हमारा स्टेप जो है वो खत्म हो जाएगा। तो पहला स्टेप, मेरे दोनों हाथ ओपन है, इस तरीके से मैंने इनको ऊपर की तरफ में क्रॉस कर लिया है। अब यहाँ से इस तरीके से मैं यहाँ से अपने हाथों को ओपन करके पूरा सर्कल घुमा के अपने हाथों को फिर से नीचे क्रॉस में लाऊंगी। मतलब यहाँ से क्रॉस में शुरू हुए मेरे हाथ और नीचे फिर से क्रॉस में आके ख़त्म हो गए। अब ध्यान आपको ये रखना है कि ये क्रॉस में ऊपर से लेके नीचे आने तक की ये जो पूरा टाइम है, इसमें आपको अपनी जगह पे भी एक घूमर जो है वो लेनी है। तो ढोल की लाइट बीट हो या किसी भी गाने की बीट, ये दोनों ही पे ही सेट हो जाएंगे। दोस्तों, पैर इसमें किस तरीके से चलाने हैं उससे रिलेटेड वीडियो भी मैं अपने चैनल पे डाल चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो उसे भी देख लीजिएगा, वो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
यहाँ से मेरा स्टेप शुरू होगा, यहाँ पे मेरा स्टेप खत्म होगा। इसी के साथ मैं अपनी जगह पे एक राउंड जो है वो कंप्लीट करूंगी। तो एट बीट लेते हैं हम लोग। One two three four five six seven eight. Eight beat तक आपकी बॉडी जो है वो घूम के वापस अपनी जगह पे आ जानी चाहिए। जहां से आपने शुरू किया था वहीं पे आपकी बॉडी जो है वो आके रुक जानी चाहिए एट बीट पे। तो बस मैं अपनी जगह पे घूमी हूँ, मेरे हाथ यहाँ से शुरू हुए और एक पूरा राउंड मार के मेरे हाथ नीचे आके फिर से क्रॉस हो गए। फिर से करते हैं हम लोग। One two three four five six seven eight. मेरे पैर पूरे ज़मीन पे है, फ्लैट है। इस तरीके से आप पैर से जुड़ा हुआ वीडियो देख लें तो आपको समझ में आ जाएगा। मेरे पैर फ्लैट है और बस बीट पे चल रहे हैं और यहाँ से हमारा बीट, हमारा यहाँ से हमारा स्टेप शुरू हुआ और यहाँ पे आके खत्म हो गया। प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत इजीली तरीके से हो जाएगा। चलिए अब आते हैं दूसरे स्टेप पे। तो हमारा दूसरा स्टेप, पैर वैसे ही चल रहे हैं, वन टू, यही वाली बीट पे। ये इस तरीके से मैंने एल बना लिया है। मेरा राइट हाथ जो है वो खड़ा है, लेफ्ट हाथ जो है उसने राइट हाथ की कोहनी पकड़ ली है। अब यहां से आप अपना स्टेप जब शुरू करेंगे, राइट हाथ जो है वो ट्विस्ट करके लेफ्ट साइड में आ जाएगा और यही सेम बीट जब हम लेफ्ट की तरफ करेंगे तो लेफ्ट हाथ ट्विस्ट होके राइट की तरफ आ जाएगा। लेकिन आप जब ये स्टेप करेंगे तब फिर से आपको अपनी ही जगह पे एक चक्कर जो है, एक घूमर जो है वो लेनी है, क्योंकि ये जो रॉयल राजपूताना डांस होते हैं इनमें घूमना, घूमर जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो बस आपको अपने स्टेप के साथ साथ अपनी ही जगह पे घूमना है। तो आप देख लीजिए, ये मैंने एल बना लिया है। अब ये मेरा हाथ one two three four five six seven eight. फिर से वन से लेके एट की बीट पे अपने आपका हाथ जो है वो सर्कल करके अपनी जगह पे फिर से वहीं आ जाना चाहिए जहां से हमने स्टेप जो है वो शुरू किया था। तो हम फिर से कर रहे हैं सेम स्टेप, मैं एक बार राइट के साथ करूंगी और सेम स्टेप मैं एक बार लेफ्ट के साथ करूंगी। आप देख लीजिए मेरा हाथ घूमा है और धीरे धीरे मेरा हाथ जो है आठवीं बीट पे नीचे आ जाना चाहिए। फिर से करते हैं हम लोग, one two three four five six seven eight. One two three four five six seven eight. आप नहीं चाहे, आप दूसरी तरफ नहीं करना चाहे तो भी चल जाएगा। आप सिर्फ अपने एक ही हाथ से अगर करना चाहें तो भी ये स्टेप जो है वो बहुत सुंदर लगेगा। आप अपनी ही जगह पे इसको एट टाइम बीट करके वापस हम अपनी जगह पे आ गए। तो ये इस तरीके से दिखेगा, one two three four five six seven eight.
तो यहाँ पे हमारा सेकंड स्टेप जो है वो खत्म हो गया। अब आते हैं हमारे तीसरे स्टेप की तरफ, जो आपने मेरे खूब सारे डांस वीडियोस में भी देखा होगा। ये मेरे हाथ हैं, इसको मैंने उल्टा कर लिया है, एक हाथ ओपन है, एक हाथ बंद है, और सेम पोस्चर जो है वो वापस इस तरीके से हो जाएगा। तो राइट जो है वो ओपन हो जाएगा और लेफ्ट जो है वो बंद हो जाएगा। अब हाथों की मुद्रा ये हो गई है मेरी, मोर बना लिया है मैंने। अब मोर बना के आप छींटे देते हैं, वही वाला पोजीशन है। बॉडी जो है वो थोड़ी सी टिल्ट है मेरी, बॉडी एकदम लाइट है मेरी, और मैंने मेरे हाथों को यूं कर लिया है। अब एक ऊपर से नीचे इनको वन टू थ्री फोर ऐसे करते हुए मैं लेफ्ट से राइट की तरफ जा रही हूँ और अपनी ही जगह पे घूम रही हूँ। यहाँ पे अपना तीसरा स्टेप जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो ये इस तरीके से मेरे हाथ हो गए, ये आप देख रहे हैं, ये है, ये पोजीशन है। राइट अगर ओपन है तो लेफ्ट बंद है, और लेफ्ट ओपन है तो राइट बंद है, और हाथों की मुद्रा ये हो जाएगी। तो स्टेप नंबर हमारा शुरू करते हैं फिर से एट बीट के साथ। One two three four five six seven eight. Left से राइट की तरफ सेम चीज फिर से शुरू करेंगे। One two three four five six seven eight. आप चाहें तो ये स्टेप करते करते अपनी जगह पे घूम भी सकते हैं। One two three four five six seven eight. आप चाहें तो अपनी ही जगह से राइट से लेफ्ट की तरफ चाहें, आप चाहें तो अपनी जगह पे घूम भी सकते हैं। ये दूसरा स्टेप भी बन। तो ये था हमारा तीसरा स्टेप। इस तरीके से आपको अपनी जगह से एट बीट जो है वो राइट की तरफ लेने हैं, राइट से लेफ्ट की तरफ लेने हैं, और चाहें तो आप अपनी जगह पर भी इस स्टेप को कर सकते हैं। अब आते हैं हमारे चौथे स्टेप की तरफ। तो चौथा स्टेप, मेरा लेफ्ट हाथ जो है वो मेरे लेफ्ट कंधे में ऊपर की तरफ है और मेरा राइट हाथ जो है वो मेरी कमर पर है। इस तरीके से आपने देखा होगा बहुत सारे राजपूताना जो रॉयल डांस होते हैं उनमें ये स्टेप आपने बखूबी देखा होगा। तो अपनी ही जगह पे ये ट्विस्ट करते हुए आपको अपनी ही जगह पे घूमना है। तो ये लेफ्ट हाथ मेरा लेफ्ट कंधे पे, राइट हाथ मेरा कमर पे, और मैं मेरे पैर वैसे ही चल रहे हैं जो हमेशा घूमर डांस में चलते हैं, और अपनी ही जगह पे मैं एक घूमर ले रही हूँ। One two three four five six seven eight. मैं थोड़ा लेट हो गई बट आपको एट बीट पे ख़त्म कर लेना है। फिर से हम शुरू करते हैं। One two three four five six seven eight. Eight beat पे आपके आपका स्टेप जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। बहुत इजी था। लेफ्ट हाथ लेफ्ट कंधे पे, राइट जो है वो आपका कमर पे, और आपको सिर्फ वन एंड टू ये करते हुए अपनी ही जगह पे घूमना है। पैरों के स्टेप वही चल रहे हैं सारे स्टेप्स में। आप पैरों के स्टेप अगर करना सीख गए तो ये हैंड मूवमेंट जो है वो आसानी से आपसे हो जाएंगे। तो वन टू थ्री फोर, आप देखिए हाथ जो है वो इस तरीके से चल रहे हैं।
ट्विस्ट हो रहे हैं। बस यही पोजीशन करते हुए अपनी जगह पे है, आपको एट बीट जो है वो कंप्लीट करनी है। फिर से करते हैं, one two three four five six seven eight. यहाँ पे आके हमारा स्टेप जो है वो खत्म हो गया। और अब आते हैं हमारे पांचवें और आखिरी स्टेप की तरफ, जो मेरा one of the favourite step है और मैं हर डांस में वो ज़रूर करती हूँ। तो अपने हाथ जो हैं उनको इस तरीके से हाफ, इस तरीके से कुछ कुछ वाला जो होता है ये हाफ इस तरीके से बंद कर देना है। क्रॉस में ये कुछ कुछ वाले हाथ हो गए। अब क्रॉस में मेरे हाथ हैं और इनको मैं झटके के साथ ओपन करूंगी और इस तरीके से खोलूंगी। फिर से मेरा स्टेप इसी तरीके से शुरू होगा और इस तरीके से ख़त्म होगा। इस तरीके से हाथ जो है, हथेलियां पूरी तरीके से ओपन हो जाएगी। और ये करते हुए मैं लेफ्ट से राइट की तरफ जाऊंगी और एट बीट हम कंप्लीट करेंगे। और चाहे तो आप ये स्टेप करते हुए अपने जगह पर भी घूम सकते हैं, दोनों ऑप्शन है। आप सिंगल चाहें तो उसको लेते हुए लेफ्ट की तरफ, राइट की तरफ भी जा सकते हैं और चाहें तो आप अपनी जगह पे भी घूम सकते हैं। और दोनों स्टेप अगर अलग-अलग तरीके से आप करते हैं तो ये दो स्टेप बन जाएंगे। तो शुरू करते हैं हम लोग। One two three four five six seven eight. आपने देखा होगा कि हाथ जो है वो ऊपर से शुरू हुए और धीरे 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 नीचे आ रहे हैं। आप कभी भी देखिएगा, अगर आप एक ही जगह पे आपका स्टेप करेंगे तो ये इतना सुंदर नहीं दिखता है जितना आप धीरे धीरे इसमें वेरिएशन लाएंगे और ऊपर से नीचे की तरफ इसको लेके आएंगे तो ये स्टेप और ज़्यादा खिल के और उभर के आएंगे। तो फिर से हम ट्राई करते हैं। One two three four five six seven eight. अब सेम स्टेप हम अपनी जगह पे घूमर लेते हुए भी कर लेते हैं। One two three four five six seven eight. ये मैं अपनी जगह पे ही एट बीट के साथ में मैंने इस स्टेप को कंप्लीट किया है।
तो आशा है आपको ये मेरे पांचों स्टेप जो हैं वो बहुत पसंद आए होंगे और ये आपके आने वाले डांस के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगे। आप इसी तरीके के ट्यूटोरियल वीडियो और चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप अगला वीडियो जो है वो किस स्टेप्स पे चाहते हैं। जिनको ज़रूरत है उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो जो है वो कैसा लगा। तो आखिर में देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।